गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 24 फरवरी से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा, लास्ट के अंदर मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगी। और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। और ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है, आज ही मेहनत करो डूबकर अपने सपनों के लिए, जब कल उभरोगे सबसे अलग ही निखरोगे। तो अपनी मेहनत को लगातार जारी रखिए, रिजल्ट अच्छा ही होगा। और इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, the drug controller general of India has given the final approval to the corona vaccine Corbevax for children up to how many years? Drug controller general of India ने कितने साल तक के बच्चों के लिए कोरोना वैक्सीन कॉर्बेवैक्स को अंतिम मंजूरी दे दी है? तो ये दी है 12 से 18 साल के बच्चों के लिए। सी इसका करेक्ट आंसर है। और इन्होंने क्या बताया है इस वैक्सीन के बारे में हम डिटेल से बात करें तो भारत के औषधि महानियंत्रक ने 12 से 18 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए corona vaccine biological E limited Corbevax को मंजूरी दे दी है। और हैदराबाद स्थित pharmaceuticals company biological E limited ने कहा है कि उसकी कोरोना वैक्सीन कॉर्बेवैक्स भारत की तीसरी घरेलू वैक्सीन भी है। और भारत बायोटेक का कोवैक्सीन 3 जनवरी से 15 से 18 साल के बच्चों को दिया जा रहा है। और कॉर्बेवैक्स को प्रोटीन सब यूनिट कहा जाता है। और वर्तमान के अंदर हमारे पास हेपेटाइटिस बी वैक्सीन का एक उदाहरण है जो इसी तरह एक प्रोटीन सब यूनिट वैक्सीन भी है। और कॉर्बेवैक्स और भारत में अन्य वैक्सीन हमारे पास सीरम इंस्टीट्यूट से कोवोवैक्स है। ठीक है, तो इसे मंजूरी मिली है 12 से 18 वर्ष के बच्चों के लिए। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, where is the first cable bridge of Indian railway being built? भारतीय रेलवे का पहला केबल पुल कहां पर बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है जम्मू एंड कश्मीर के अंदर बनाया जा रहा है। सी इसका करेक्ट आंसर है। इसके बारे में हम डिटेल से बात करें तो भारतीय रेलवे ने जम्मू कश्मीर के रियासी जिले में अंजी नदी पर देश के पहले केबल से बने पुल का निर्माण कर रही है। और निर्माणाधीन अंजी खड़ पुल उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक परियोजना का हिस्सा है, जो कटरा और रियासी क्षेत्रों को रेल लिंक के माध्यम से ये जोड़ेगा। और पुल नदी के तल से 331 मीटर की ऊंचाई पर खड़ा होगा और पेरिस में एफिल टावर से भी ऊंचा होगा ये। और पुल की कुल लंबाई 473.25 मीटर है और ये 96 केबलों द्वारा समर्थित है। रेलवे की हम बात कर रहे हैं तो जो विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे पुल है ये जम्मू कश्मीर के अंदर चिनाब नदी पर बन रहा है। ठीक है, और जो 12.758 किलोमीटर की भारतीय रेलवे की सबसे लंबी सुरंग है टी फोर्टी नाइन, जिसकी खुदाई जम्मू कश्मीर के रामबन ज़िले में की गई है। और मुंबई सेंट्रल स्टेशन पर जो भारत का पहला पोर्ट होटल को लॉन्च किया गया है और निजी टूर ऑपरेटरों को ट्रेनों को लीज पर देने के लिए जो भारत गौरव योजना है, ये शुरू की गई है रेलवे के द्वारा। और पूर्ण रूप से विद्युतीकृत होने वाला देश का पहला रेलवे जोन कौन सा बना है? तो जो पश्चिमी मध्य रेलवे जोन है, ये बना है पूर्ण रूप से विद्युतीकृत होने वाला जो देश का पहला रेलवे जोन बना है। और जो केबल पुल है, सबसे ऊंचाई कहाँ मनाया जा रहा है? जम्मू एंड कश्मीर के अंदर ये बन रहा है। जम्मू कश्मीर की हम बात करें तो इसकी जो कैपिटल है, विंटर कैपिटल, ये है जम्मू। और जो समर कैपिटल है, ये है श्रीनगर। और जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है यहाँ के मनोज सिन्हा है। Chief justice of high court ये है पंकज मित्तल। और न्यू यूनियन टेरिटरी बर्ड्स कौन सा है? तो कलीज फिसेंट यहाँ का नया यूनियन टेरिटरी बर्ड है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है who has become the new president of the International Olympic Committee Athletes Commission राज अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति एथलीट आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बनी है एमा टेरहो बनी है। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। डिटेल से हम बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति एथलीट आयोग ने फिनलैंड की आइस हॉकी खिलाड़ी एमा टेरहो को अपना अध्यक्ष और कोरिया गणराज्य के टेबल टेनिस खिलाड़ी सियुंग मिन यू को अपना पहला उपाध्यक्ष चुना है और आयोग ने न्यूजीलैंड के साइकिल चालक सारा वाकर को आयोग के दूसरे वीसी के रूप में चुना है और एमा टेरहो पाँच बार की ओलंपियन और फिनलैंड की महिला आइस हॉकी टीम की पूर्व कप्तान है। और चलिए इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के बारे में हम बात करें तो ये एस्टेब्लिश्ड हुई थी 23 जून 1894 को और इसके फाउंडर कौन है? तो पियरे डी कॉर्बेटिन और डेमेट्रियोस विकेलस इसके फाउंडर है और इसका हेडक्वार्टर ल्यूसाने स्विट्जरलैंड के अंदर है और इसके प्रेसिडेंट थॉमस बॉक है और इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? तो यह है क्रिस्टोफ डी केपर यहाँ के डायरेक्टर जनरल है। और 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति सत्र का आयोजन मुंबई में होने वाला है तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। तो चलिए टॉप फाइव लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो new secretary general of the Shanghai Cooperation Organisation तो न्यू सेक्रेटरी कौन बने हैं? झांग मिंग बने हैं। और the new secretary general of the Organisation of the Petroleum Exporting Countries OPEC के न्यू सेक्रेटरी कौन बने हैं? तो ये बने हैं हैतम अल गिस बने हैं। और the new chairman of ISRO तो ये एस सोमनाथ को बनाया गया है। New chairman of Indian Farmers Fertiliser Corporation India is the तो ये कौन बने हैं? दिलीप संघानी को बनाया गया है। The new chief economist of the International Monetary Fund तो ये कौन बने हैं? तो पियरे ओलिवियर्स गोरिचिन्स ये बने हैं।
फोर नंबर क्वेश्चन है, in which state was the forty eighth Khajuraho dance festival 2022 inaugurated? अड़तालीसवें खजुराहो नृत्य महोत्सव 2022 का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो ये किया गया है मध्य प्रदेश के अंदर। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगू भाई पटेल ने आजादी का अमृत महोत्सव के अवसर पर विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल खजुराहो में 48वें खजुराहो नृत्य महोत्सव 2022 का उद्घाटन किया है और ये आयोजन 20 से 26 फरवरी तक चलेगा। और इस साल समारोह में महिलाओं के लिए सुरक्षित पर्यटन परियोजना के बैनर तले 5 किलोमीटर दिल खेल के घूमो मैराथन का भी आयोजन किया गया था। और इसका उद्देश्य क्या है? तो हिंदुस्तान के दिल में आप सुरक्षित है के नारे के साथ पर्यटन स्थलों में महिलाओं के बीच सुरक्षा की भावना पैदा करना इसका उद्देश्य होगा। चलिए मध्य प्रदेश के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था फर्स्ट नवंबर 1956 को। इसकी कैपिटल भोपाल है। चीफ मिनिस्टर यहाँ के शिवराज सिंह चौहान है। गवर्नर है मंगू भाई छगन भाई पटेल। चीफ जस्टिस है आर वी मलिमठ। और यहाँ पे 29 लोकसभा सीट्स है, 11 राज्यसभा सीट्स है, 230 असेंबली सीट्स यहाँ पे है। 5 नेबरिंग स्टेट्स की बात की जाए तो महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और गुजरात है। और नेशनल पार्क कौन कौन से हैं यहाँ पे? तो Kanha national park, Madhav national park, Bandhavgarh national park, Panna national park, Satpura national park यहाँ पे सिचुएटेड है। और जो टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है ये मध्य प्रदेश ही जाना जाता है। और जो भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी इसके अंदर मिथाइल आइसोसाइनाइड जो गैस है इसकी लीकेज की वजह से ये हुई थी। चलिए Madhya Pradesh top current affairs हम बात कर लेते हैं इसके बारे में। तो मध्य प्रदेश के अंदर जो एक जिला एक शिल्प अभियान है, one district one craft campaign यहाँ पे लॉन्च किया गया है। और जो निष्ठा विद्युत मित्र स्कीम है ये भी मध्य प्रदेश की है। E F I R registration service ये भी यहाँ पे लॉन्च की गई है। जीवन अमृत जो स्कीम है ये भी मध्य प्रदेश की है। Indian railway setup the first automatic rail coach washing plant at Habibganj, ठीक है, जो भारतीय रेलवे द्वारा हबीबगंज में पहला automatic rail coach washing plant ये यहाँ पे स्थापित किया गया है। चीफ मिनिस्टर राशन आपके द्वार योजना यहाँ पे स्टार्ट हुई है। Organised Khelo India youth game 2022-23 ये भोपाल के अंदर ये होंगे, आयोजन होगा इनका। और इंदौर लगातार पांचवी बार भारत का सबसे जो है ये स्वच्छ जो शहर है ये बना है। तो ये मध्य प्रदेश से रिलेटेड टॉप current affairs है, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। फाइव नंबर क्वेश्चन है, after basmati rice which country has now decided to registered Himalayan pink salt as a geographical indication? Basmati चावल के बाद अब किस देश ने हिमालयी गुलाबी नमक को भौगोलिक संकेत के रूप में पंजीकृत करने का फैसला किया है? तो यह है पाकिस्तान का। इसको जो हिमालयी गुलाबी नमक है इसको जीआई टैग देने का फैसला किया गया है।
और पाकिस्तान ने हिमालयी गुलाबी नमक को जीआई टैग के रूप में रजिस्टर करने का फैसला किया है ताकि जो दूसरे देशों द्वारा इसका अनऑथोराइज जो यूज़ है इसको रोका जा सके और इस कीमती नमक का निष्कर्षण पंजाब में साल्ट रेंज से किया जाता है, जो पोथोहार पठार के दक्षिण और झेलम नदी के उत्तर तक फैला हुआ है। और बासमती चावल को अपने उत्पाद के तौर पर पंजीकृत कराने के भारत के कदम के खिलाफ पाकिस्तान 27 सदस्यीय यूरोपीय यूनियन में लड़ रहा है। और जीआई टैग के बारे में हम बात करें, जियोग्राफिकल इंडिकेशन इसकी फुल फॉर्म है। और जीआई टैग किसी भी उत्पाद के लिए एक लोगो की तरह काम करता है और ये विशिष्ट भौगोलिक उत्पत्ति, विशेष गुणवत्ता और उत्पाद की पहचान के आधार पर दिया जाता है। पाकिस्तान की बात हो रही है तो पाकिस्तान सिचुएटेड है कॉन्टिनेंट ऑफ़ एशिया के अंदर और इसकी कैपिटल इस्लामाबाद है और जो करेंसी है ये पाकिस्तानी रुपए इसकी करेंसी है और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर है इमरान खान और जो प्रेसिडेंट है ये है Arif Alvi. The international boundary between India and Pakistan is called Radcliffe line इसको बोलते हैं। टॉप फाइव जीआई टैग्स के बारे में हम बात करें जो इंडिया के अंदर मिले हुए हैं तो जो सिक्किम की डले खुरसिनी मिर्च है, इसको जीआई टैग मिला हुआ है। और जो झारखंड के अंदर कोहबर और सोहराई पेंटिंग है, इसको जीआई टैग मिला हुआ है। और मणिपुर के ब्लैक राइस को भी जीआई टैग मिला हुआ है। और तमिलनाडु के जो पंचामृत प्रसाद है मुरुगन टेंपल का, इसको जीआई टैग दिया गया है। और कश्मीर की जो सैफ्रॉन है, इसको भी जीआई टैग मिला हुआ है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, Mahendra Singh Kanyal has been appointed as the Indian ambassador to which country? Mahendra Singh Kanyal को किस देश में भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है सीरिया के अंदर किया गया है। वरिष्ठ राजनयिक महेंद्र सिंह कान्याल को सीरिया में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है और कान्याल इस समय सूरीनाम में भारत के राजदूत है और उनके जल्द ही नया कार्यभार संभालने की उम्मीद है और भारत गृह युद्ध प्रभावित सीरिया को अनुदान एवं सहायता मुहैया करा रहा है और विदेश मंत्रालय ने पिछले हफ़्ते बताया था कि अरब गणराज्य के अनुरोध पर सीरिया को 2000 मीट्रिक टन चावल बतौर उपहार दे रहा है। चलिए सीरिया के बारे में हम बात करें तो Syria is located in the continent of Asia और जो इसकी कैपिटल है यह है दमास्कस और जो यहाँ पे करेंसी चलती है यह है सीरियन पाउंड और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है यह है बशर अल असद। चलिए top ambassador of India to other countries के बारे में हम बात करें तो जो सुरेश कुमार है has been appointed as the ambassador of India to the country तो ये पाकिस्तान के अंदर भारत के राजदूत है और Virendra Kumar Paul has been appointed as the ambassador of India to the country of Somalia और Gaurav Ahluwalia has been appointed as the ambassador of India to the country of Algeria. Manish Chauhan has been appointed as the ambassador of India to Portugal. Seven number question है, when is World Thinking Day 2022 celebrated? विश्व चिंतन दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 22 फरवरी को मनाया जाता है। विश्व चिंतन दिवस 22 फरवरी को दुनिया भर में सभी गर्ल स्काउट्स, गर्ल गाइड्स और अन्य गर्ल समूहों के द्वारा ये मनाया जाता है। और यह दिन दुनिया भर में साथी भाइयों और बहनों के बारे में सोचने, उनकी चिंताओं को दूर करने और मार्गदर्शन के सही अर्थ को समझने के लिए ये दिन मनाया जाता है। और इस बार की थीम रखी गई है is our world our common future, हमारा विश्व हमारा समान भविष्य इस बार की थीम रखी गई है। टॉप फाइव डेज के बारे में हम बात कर लेते हैं जो पिछले मंथ हमने सेलिब्रेट किए हैं। तो नेशनल गर्ल चाइल्ड डे हमने मनाया है 24 जनवरी को। इंटरनेशनल एजुकेशन डे मनाया जाता है 24 जनवरी को। आर्म्ड फोर्स वेटरन्स डे मनाया जाता है 14 जनवरी को। National human trafficking awareness day हमने मनाया है 11 जनवरी को। प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है 9 जनवरी को। एट नंबर क्वेश्चन है, where has India's first biosafety level three control mobile laboratory inaugurated? Bharat की पहली जैव सुरक्षा स्तर तीन नियंत्रण मोबाइल प्रयोगशाला का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो ये किया गया है महाराष्ट्र के अंदर। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण राज्य मंत्री भारती प्रवीण पवार ने नासिक महाराष्ट्र के अंदर भारत की पहली जैव सुरक्षा स्तर तीन नियंत्रण मोबाइल प्रयोगशाला का उद्घाटन किया है। और मोबाइल प्रयोगशाला आईसीएमआर के विशेष रूप से प्रशिक्षित वैज्ञानिकों द्वारा उभरते और फिर से उभरने वाले वायरल संक्रमणों की जांच करने के अंदर ये हेल्प करने वाली है। और नई लॉन्च की गई ये लैब देश के दूर दराज और जंगली इलाकों तक पहुंच बनाने में ये सक्षम होगी, ताकि मानव और पशु स्रोतों से नमूनों का उपयोग करके प्रकोपों की जांच की जा सके। और फर्स्ट टाइम इन इंडिया की बात हम कर लेते हैं तो RBI has become the first central bank in the world to get 1 million followers on Twitter. India's first fungus park has opened in Uttarakhand. India's first honey laboratory has opened in Gujarat. India's first snow leopard conservation centre has opened in Uttarakhand. NHAI has become the first organization in the construction sector to go completely digital. Nine number question है, who has written the book The Founders the Story of PayPal? The Founders the Story of PayPal नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखी है जिम्मी सोनी के द्वारा ये लिखी गई है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा।
लेखक जिम्मी सोनी द्वारा लिखित और साइमन एंड शूटर्स द्वारा प्रकाशित the founders the story of PayPal and the entrepreneurs who shaped Silicon Valley नामक एक नई बुक जल्द ही जारी होने वाली है और ये बहुराष्ट्रीय डिजिटल भुगतान कंपनी पेपल की कहानी पर प्रकाश डालता है और कैसे इसने एक स्टार्टअप की यात्रा को कवर किया जो आज तक की सबसे सफल कंपनियों में से एक बन गई है, जिसकी कीमत आज 70 बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक है। और यह एलोन मस्क, पीटर थिएल और रीड हॉफमैन जैसे प्रसिद्ध लोगों के बारे में रंगीन उपाख्यानों को भी ये प्रस्तुत करती है। तो ये जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? जिम्मी सोनी के द्वारा ये लिखी गई है। चलिए top five books and author के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो कमला हैरिस फिनोमिनल वुमन जो बुक है ये चिदानंद राजघट्टा के द्वारा लिखी गई है। एम्स में जंग लड़ते हुए जो बुक है ये रमेश पोखरियाल के द्वारा लिखी गई है। Invisible empire natural history of virus जो बुक है ये प्रणय लाल के द्वारा लिखी गई है। और John Lang wanderer of Hindustan, slanderer of Hindustani, lawyer for the Rani जो बुक है ये अमित राजन के द्वारा लिखी गई है। The history of the first civilization from Mesopotamia to the Egypt जो बुक है ये लिखी गई है सुरेंद्र सेन गुप्ता के द्वारा। टेन नंबर क्वेश्चन है, recently India and which country has started the Eastern Breeze six air exercise. हाल ही में भारत और किस देश ने पूर्वी ब्रिज सिक्स वायु अभ्यास शुरू किया है? तो ये क्या है ओमान के साथ में। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। भारतीय वायुसेना और royal air force of Oman ने राजस्थान के अंदर वायुसेना स्टेशन जोधपुर के अंदर 21 से 25 फरवरी 2022 तक ईस्टर्न ब्रिज सिक्स नामक एक द्विपक्षीय हवाई अभ्यास का आयोजन किया है। और ये ईस्टर्न ब्रिज सिक्स अभ्यास का ये सिक्स है एडिशन है और ये अभ्यास दोनों वायुसेनाओं के बीच परिचालन क्षमता और अंतर संचालनीयता को बढ़ाने का अवसर प्रदान करेगा। और इस अभ्यास के अंदर आईएएफ और आरएएफओ की भागीदारी दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने के अलावा पेशेवर बातचीत, अनुभवों के आदान प्रदान और परिचालन ज्ञान में वृद्धि को बढ़ावा देगी। और इस अभ्यास के दौरान विभिन्न वरिष्ठ गणमान्य व्यक्ति वायुसेना स्टेशन जोधपुर का दौरा करने की योजना बना रहे हैं। चलिए 23 फरवरी की जो एमसीक्यू है जल्दी से हम रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन था, होंडा कोर्स इंडिया के नए अध्यक्ष और सीईओ कौन बने हैं? तो ये बने हैं ताकुया त्सुमुरा बने हैं। 20 का करेक्ट आंसर होगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, जल जीवन मिशन के तहत हर घर जल वाला भारत का सोवा जिला कौन सा बना है? तो ये बना है चंबा बना है, हिमाचल प्रदेश का है ये। 20 का करेक्ट आंसर होगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 21 फरवरी को। डी इसका करेक्ट आंसर है।
फोर नंबर क्वेश्चन है, फ़सल बीमा पॉलिसियों को वितरित करने के लिए प्रधानमंत्री फ़सल बीमा योजना के तहत मेरी पॉलिसी मेरे हाथ अभियान को किसने शुरू किया है? तो ये शुरू किया गया है ministry of agriculture and farmers welfare के द्वारा। सी इसका करेक्ट आंसर है। फाइव नंबर क्वेश्चन है 20 फरवरी 2022 को मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो अपना छत्तीसवां स्थापना दिवस इसने मनाया है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, हुरुन इंडिया वेल्थ द्वारा प्रकाशित की गई रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में कोरोना महामारी के दौरान भारत में करोड़पति परिवारों की संख्या में कितने प्रतिशत वृद्धि हुई है? तो ये हुई है 11 परसेंट की इसके अंदर वृद्धि हुई है। 20 का करेक्ट आंसर होगा। सेवन नंबर क्वेश्चन है, रक्षा प्रदर्शनी 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये किया जाएगा गांधीनगर गुजरात के अंदर किया जाएगा। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। एट नंबर क्वेश्चन है, Dada Saheb Phalke international film festival awards 2022 कार्यक्रम का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है मुंबई महाराष्ट्र के अंदर। 20 का करेक्ट आंसर है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में ए हिस्ट्री ऑफ़ श्री निकेतन नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखी गई है उमादास गुप्ता के द्वारा। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। टेन नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की सबसे भरोसेमंद सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी का पुरस्कार किसे मिला है? तो ये मिला है कॉल इंडिया को मिला है। बीस का करेक्ट आंसर है। और ये था कल का StudyGlows क्वेश्चन। बीसवें ढाका इंटरनेशनल फ़िल्म फेस्टिवल में भारत के किस फ़िल्म को सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म का पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है कूंजगल को मिला है। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये है आज का आपके लिए StudyGlows क्वेश्चन। भारतीय दूतावास ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के अवसर पर प्रदर्शनी कहाँ खोली? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। लेक्चर से रिलेटेड और क्वेश्चन से रिलेटेड आपके कोई भी डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में। Thank you.